केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने मंगलवार को कृषि क्षेत्र में ड्रोन के इस्तेमाल के लिए मानक परिचालन प्रक्रिया जारी कर दी है। इसके तहत ड्रोन से कीटनाशकों और जमीन और फसल से जुड़े अन्य पोषक दवाओं का छिड़काव किया जा सकेगा। केंद्रीय मंत्री नरेंद्र तोमर ने एक आधिकारिक बयान में कहा कि कृषि क्षेत्र में ड्रोन तकनीक का इस्तेमाल समय की जरूरत है और इससे किसानों को फायदा होगा। SOP जारी करते हुए तोमर ने कहा कि साल 2014 से ही सरकार की नीतियां 2022 तक किसानों पर और ज्यादा केंद्रित हो गई थी। उन्होंने कहा कि किसान उत्पादक संगठन और कृषि को लेकर फंड से छोटे किसानों के जीवन में क्रांतिकारी बदलाव आएंगे। उन्होंने कहा कि देश में पहली बार टिड्डी दल के हमलों से बचने के लिए ड्रोन का इस्तेमाल किया जाएगा। सरकार कृषि क्षेत्र में लगातार नई तकनीक लाने का प्रयास कर रही है ताकि इस क्षेत्र की उत्पादकता और दक्षता दोनों बढ़ सकें। तो ऐसे में किसानों के लिए एक ये बड़ा फैसला यहाँ पर कृषि मंत्री ने और सरकार ने लिया है। दरअसल छोटे किसानों के जीवन में अब काफी ज्यादा बदलाव आएगा क्योंकि अब कृषि में ड्रोन का इस्तेमाल होना शुरू हो जाएगा।